नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, किचन तो हर घर की आवश्यकता होती है, बावजूद इसके किचन बनाने में लोग गलतियां करते हैं। तो चलिए आज मैं आपको इस किचन के जरिए बताता हूं। दोस्तों, सबसे पहले जो किचन का एंट्रेंस है उसको तीन फीट रखिएगा, तीन फीट से कम बिल्कुल भी आपको नहीं रखने हैं। अगर किचन के चौड़ाई को लेकर के सवाल आता है तो बता दूं मैं आपको, ये जो स्लैब है ना जिस पर खाना बनाते हैं, ये स्लैब आपका दो फीट का होना चाहिए और उसके बाद दोस्तों कम से कम चार से पाँच फीट का जगह जो है वो आपको मिलनी चाहिए। तो छः फीट का कम से कम आपका किचन का चौड़ाई होता है, कम से कम मैं बता रहा हूँ। लंबाई की बात कर लेते हैं, सात आठ फीट दस फीट एक बढ़िया किचन के लिए दोस्तों दस से ग्यारह फीट आपको लंबाई रखना होगा। अगर आपके पास जगह नहीं है सात आठ फीट भी चल सकता है, लेकिन काम चलाऊ होगा, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। सिंक हमेशा कोशिश कीजिए दोस्तों कि जो एंट्रेंस है ना, जैसे कि यहाँ मान लीजिए कि डाइनिंग एरिया है तो बिल्कुल नज़दीक में सिंक रहेगा तो एक्सेस करना काफ़ी अच्छा होगा। जूठा बर्तन वगैरह सिंक में ले जाना बहुत ही कन्वीनियंट होगा, इसलिए एंट्रेंस के नज़दीक में आपको सिंक देना है। ये जो जगह छोड़ा गया है दोस्तों, आप देख सकते हैं लगभग तीन फीट का चौड़ाई वाला जो जगह छोड़ा गया है, ये छोड़ा गया है फ्रिज के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रिज दोस्तों रख सकते हैं, जिसका डाइनिंग एरिया से भी एक्सेस आप रख सकते हैं। एंट्रेंस के जस्ट ऊपर में आप अगर इस तरीके से रेक बनवा लेते हैं, स्लैब बनवा लेते हैं, कैंटिलीवर स्लैब, तो वो बाहर से दिखेगा भी नहीं और आपके लिए एक ऑप्शन हो जाएगा सामान वगैरह रखने के लिए। दोस्तों ये इलेक्ट्रिकल पॉइंट है ना, ये फ्रिज के लिए दिया गया है। तो आप किचन में जो भी अप्लायंस इस्तेमाल करने वाले हैं उनके लिए दोस्तों इलेक्ट्रिकल पॉइंट ध्यानपूर्वक दिलवा लीजिए। एग्जॉस्ट फैन के साथ साथ दोस्तों आजकल चिमनी लगाना एक नया ट्रेंड बनता जा रहा है, तो उनके लिए भी आपको जो है वो इलेक्ट्रिकल पॉइंट दिलवाना है। साथ ही साथ जितने भी अप्लायंस है, जैसे कि मिक्सचर हो गया, ग्राइंडर हो गया, सभी के लिए स्लैब के ऊपर में इलेक्ट्रिकल पॉइंट दिलवाना बहुत ही आज की डेट में आवश्यक हो गया है। दोस्तों चूंकि किचन की साफ़ सफाई भी होती है पानी वगैरह से, तो उसके लिए आप देख सकते हैं स्लैब के नीचे इस तरीके से आपको कम से कम एक से डेढ़ इंच उठा हुआ दोस्तों इस तरीके से प्लेटफॉर्म बनवाना है, ताकि आपके रखे हुए सामान में पानी वगैरह का छींटा ना जाए। दोस्तों किचन जितना वेंटिलेटर रहेगा उतना ही काम करने में आसानी होगी। तो आप दोस्तों खिड़की का विशेष प्रबंध कर सकते हैं। किचन में देख सकते हैं दो खिड़की दिया हुआ है, कम से कम एक खिड़की तो बहुत ही ज़रूरी है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि चूँकि किचन है, किचन में पानी का काम बहुत ज़्यादा होता है। देख सकते हैं नॉर्मल पानी का यहाँ पे नलका लगा हुआ है और ये बाकी वाला जो पॉइंट है ना, ये गर्म पानी के लिए है। तो इसका कनेक्शन किस तरीके से है ये भी आप समझ लीजिए। यहाँ पे मिक्सचर के जरिए दोनों को दोस्तों जो है वो मिक्स किया जाएगा। ये नॉर्मल पानी है और ये वाला जो कनेक्शन है ये दोस्तों दिया जाएगा फिल्टर को, और यहाँ वाला जो पॉइंट है ये दिया जाएगा गीजर को। और गीजर के लिए देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रिकल पॉइंट भी दिए गए हैं, ठीक है। तो पानी मिल गया, इलेक्ट्रिसिटी मिल गया उसको, तो फिर गर्म करके इस वाले पाइप में दोस्तों वो गर्म पानी को भेज देगा, जिसको मिक्सचर के जरिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मिक्सचर आप कभी भी लगवाएँ, साथ ही साथ दोस्तों गीजर कभी लगवाएँ, साथ ही साथ आप जो है वो प्यूरीफायर कभी भी लगवाएं, लेकिन दोस्तों पॉइंट्स अभी ही दिलवा लेना है ताकि आपको आगे चल करके तोड़ फोड़ करने की जो है वो आवश्यकता ना पड़े। सीलिंग में दोस्तों लाइट लगवाना आजकल फैशन बन गया है, तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रख सकते हैं। और मॉडर्न किचन चाहते हैं तो आपको सीलिंग में लाइट तो लगवानी चाहिए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों, ये किचन आपके अनुसार कैसा है और कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। हमारा यह प्रयास कैसा लगा बताइएगा। नमस्कार, धन्यवाद।